Hello everyone, a very very warm welcome to this amazing session. So my dear students, myself Pinkesh Kumar, chemistry faculty at uh, Motion Muzaffarpur. तो प्यारे प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर्स में हम लोग एक नेक्स्ट क्वेश्चंस लेकर आए हैं जीओसी का, जो कि काफी इंपॉर्टेंट होता है। कई बार ये ऑलरेडी पूछा जा चुका है प्रीवियस ईयर JEE में और मेंस में, एडवांस और मेंस में। तो हमारे पास क्वेश्चन है एक, which of the following will liberate CO2 on reacting with NaHCO3? मतलब यहाँ पे क्वेश्चन जो दिया गया है आपको वो ये है कि सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन होने पर इनमें से कौन सा कंपाउंड जो है वो CO2 gas liberate करेगा। क्लियर है? तो ध्यान से सुनिएगा बच्चों कि सबसे पहला चीज ये है कि हमें पहले देखना होगा कि ये सभी जो है कंपाउंड अगर NaHCO3 के साथ रिएक्ट करता है तो प्रोडक्ट क्या बनाता है, राइट। तो प्रोडक्ट की अगर हम बात करें, देखो NaHCO3, कोई भी अगर आप एसिड लेते हैं, फॉर एग्जांपल HCl की बात करें हम, तो यहां पर जो है ये फॉर्म करता है NaCl plus H2CO3, जो कि ये ब्रेक होता है किसमें, H2O plus CO2 में। तो इस तरीके से जो है हम लोग कहते हैं कि इनमें से कौन सा कंपाउंड है जो CO2 gas liberate कर सकता है। क्लियर है? अब देखो ध्यान से, इसमें जो हम कॉन्सेप्ट यूज करते हैं वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट ये होता है कि जब भी, भी रिएक्शंस होगी, बताइए आप लोग कि CO2, CO2 क्या है, एक एसिडिक नेचर का होता है, राइट, और HCl भी एसिडिक नेचर का होता है। अब हम कैसे पता करेंगे या कैसे हम कहेंगे कि ये रिएक्शन होगी या नहीं होगी, इसके लिए आपको कुछ चीजें याद रखनी होंगी। क्या है कि हमेशा वीक एसिड जो है कहां से बनाएंगे, स्ट्रॉन्ग एसिड से। मतलब ये है कि स्ट्रॉन्ग एसिड से हम लोग वीक एसिड फॉर्म कर सकते हैं, बट वीक एसिड से स्ट्रॉन्ग एसिड हम फॉर्म नहीं कर सकते हैं। क्लियर है पॉइंट? तो यहां पे ये चीज आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जो प्रोडक्ट एसिड है उसका एसिडिक स्ट्रेंथ रिएक्टेंट एसिड से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। Then only this process will go in forward direction, otherwise ये रिएक्शन नहीं होगी। तो यहां पर इनडायरेक्टली हमसे ये पूछा गया है कि कौन-कौन से कंपाउंड जो है वो सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्ट करेगा, राइट। तो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा कि इनमें से कौन कंपाउंड है जो रिएक्ट करने के बाद जो है CO2 provide करेगा, और साथ ही साथ प्रोवाइड तभी करेगा CO2 जब इसका एसिडिक स्ट्रेंथ इनमें से जिससे भी कम होगा, सिर्फ वही कंपाउंड इसमें इंक्लूड किया जाएगा। तो सबसे पहला है हमारे पास बेंजोइक एसिड, राइट। तो ये जो एसिड है बेंजोइक एसिड का जो एसिडिक स्ट्रेंथ होता है, आप जीओसी में पढ़ते हैं एसिडिक स्ट्रेंथ जनरल ऑर्डर, जहां पर क्या है कि बेंजोइक एसिड का एसिडिक स्ट्रेंथ क्या है, ज्यादा होता है किससे, CO2 या H2CO3 से। तो ये आपका आंसर में आएगा, मतलब ये कंपाउंड जब यहां पर लाओगे इसकी जगह पे तो ये वापस रिएक्ट करके CO2 प्रोवाइड करवाएगा। इसको हम लोग कहते हैं पिक्रिक एसिड, जो कि मोर एसिडिक होता है किससे, CO2 से। इट मींस कि ये भी जो है आपको फॉर्म करेगा, CO2 लिबरेट होगी यहां पर, ठीक है। सी ऑप्शन में है, ये नहीं करेगा, डी ऑप्शन भी नहीं होगा, अब ई भी नहीं होगा। अब खुद सोचेंगे आप, जब यहां पे पैरा नाइट्रो वाला कंपाउंड अगर लिबरेट नहीं कर रहा है तो डेफिनेटली ये नहीं होगा, क्योंकि पैरा नाइट्रो का एसिडिक स्ट्रेंथ मेटा नाइट्रो से ज्यादा होता है, पैरा नाइट्रो का एसिडिक स्ट्रेंथ मेटा से ज्यादा होता है और इसका ज्यादा होता है इस फिनॉल से। जब अगर ये नहीं लिबरेट कर सकता है तो ये दोनों भी नहीं करेंगे। चलिए फिर ये भी नहीं करेगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, मींस कौन से कंपाउंड हो जाएंगे, ए बी, ओके। सो सिर्फ और सिर्फ ये दो कंपाउंड है जो क्या करेगा यहाँ पे CO2 गैस लिबरेट करेगा। तो मेनली देखो इस क्वेश्चंस को लाने का ये है कि हमें सीखना है कॉन्सेप्ट, मतलब ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग करते कैसे हैं सॉल्व, है ना, ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करते कैसे हैं, क्लियर है। चलिए तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे, बाकी अगर कुछ भी समस्या आता है तो प्लीज आप, अ, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, कोई भी डाउट्स आता है सो, ठीक है। So thank you so much, all the best.